नमस्काल स्वागत आपका न्यूस 24 पर मैं आपके साथ पूजा और आठोर शर्मा तो आठ राज्य और केंदर शासित प्रदेशों के 58 सीटों पर छटे चरंड का मतदान अठारवी लोग सभा के लिए जारी है सुबह 7 बजे से वोटिंग शुरू हो चुकी है हालांकि इस बीच वोटिंग परसेंटेज भी सामने आ गया है सुबह 9 बजे तक आज वोटिंग परसेंटेज सामने आया है पश्चिम बंगाल की बात कर ले तो यहां अब तक सबसे ज्यादा वोटिंग दर्ज की गई है सुबह 9 बजे तक का आकड़ा 16.54 फीसदी पश्चिम बंगाल के लिए और डीशा की बात करें तो यहां इस वक्त सबसे कम मतदान दर्ज किया गया है 7.43 फीसदी सुबह 9 बजे तक का आकड़ा आपको दिखा रहे हैं दिल्ली में भी सुस्त रफ्तार है 8.94 फीसदी वोटिंग सुबह 9 बजे तक दर्ज की गई है उत्तर प्रदेश में भी हालात थोड़े भेतर 12.33 फीसदी वोटिंग लेकिन पश्चिम बंगाल आज भी अभी तक जो सुबह 9 बजे तक का आकड़ा आया है वोटिंग में सबसे आगे चल रहा है वही ट्रेंड जो पहले चरण से बश्चिम बंगाल में देखने को मिल रहा था लेकिन इस बार ओडिशा में सबसे कम मतदान 7.4 तीन फीसदी वोटिंग दर्ज की गई है ओडिशा में फावन सीटों पर वोटिंग सुबस 7 बजे से शुरू हो चुकी है और ग्राउंड जीरो से तस्वीर जानना बेहत जरूरी है किया महाल ग्राउंड जीरो पर आप देख सकते हैं मेरे तमाम सहयोगियों को आसिफ सुहाव हमाल साथ अनंतनाक से जुड़ गए हैं नौर्थीस जेली से आप देख रहे हैं मेरे सहयोगी पल्लवी को और अमिताब ओजा आपको नजर आ रहे हैं इस वक्त शिवहर से तो बेहत महतोपूर्ण सीटे और चलिए चलिए ओजा शुब सबसे पहले में दिल्ली का रुक कर लेती हूँ क्योंकि देश की राष्ट्रिय राजधानी दिल्ली देश का दिल यहां की जनताज किन मुद्दो को लेकर वोट डाल रही है नौर्थ इस डेली पल्लवी सबसे ज्यादा चर्चा में रही यह सीट अपने प्रतियाशियों के चलते और तमाम बहुत सी घटनाई भी मतदार से पहले चिनापरचार के दौरान हुई तो बताइए यहां की जनता किन मुद्दो को लेकर आज वोटिंग करने पहुँच रही है और माहौल दिखाईए बिल्कुल पूझा लेकिन जिस तरीके से पहले आपने कहा कि दिल्ली में वोटिंग परसेंटेज जो है वो इस वक्त बहुत स्लो है आठ प्रतिशत के हिसाब से इस वक्त देखा जाए तो इस्तिति काफी अच्छी नहीं मानी जाएगी इसलिए जरूरी है कि न्यूस 24 देखने वाले दर्शक आए दिल्ली के वोटर्स और वोट करें सेंटर्स पर क्योंकि ये मत का अधिकार जो है वो बहुत महत्यपूर्ण है बहुत बड़ा दिन है इसलिए निकल के आईए बाहर जैसे जैसे गर्मी बढ़ेगी समस्या बढ़ने लगेगी इसलिए जरूरी है कि आप जल्दी से आए अपने सेंटर्स पर वोट करें अब आपने सवाल किया कि बहुत महत्यपूर्ण और बहुत दिल्चस्प ये सीट है जी हाँ बिल्कुल दिल्चस्प सीट है क्योंकि साथ सीटों में अगर बात की जाए तो यही एक मात्र सीट है जिस पर बीजेपी ने अपने उमिद्वार का टिकेट नहीं काटा यानी मन बेटर माने जाते हैं एक दूसरे पर लगातार आरों प्रत्यारों बड़ी तेजी से करते हुए नजर आए ये अलग बात है कि किस जिस दौरान कनहिया का नाम सामने आया उस बीच में कॉंग्रेस की बीच दिखास करके दिल्ली में यूनिट में काफी उथल पुतल हुई और दिल्ली कॉंग्रेस के अध्यक्च अरवंदर सिंग लवली ने स्तीफा दे दिया और बीचेपी जौइन कर लिया लेकिन बावजूद इसके कनहिया कुमार अपने इलाके में बढ़ चड़कर लोगों से संपर्ग करते नजर आए लेकिन वही मनोश तिवारी भी लगात संपर्ग साते नजर आए और कई तरह के कटाक्ष करते नजर आए तो इसलिए ये जो सीट है काफी दिल्चस्प हो गया है लेकिन अगर मैथमाटिकल कालकुलेशन देखेंगी तो बीजेपी 2019 के हिसाब से काफी उपर है क्योंकि 25 फीसेदी का वोट जो था जीत वोट परसे है या फिर मोदी वर्सेज इंडिया गडबंधन के प्रत्याशी है तो लोग मेरे साथ यहां पर बहुत सारे है और लगातार सुबह से पहुंच तो रहे हैं लेकिन यहां अंदर काफी भीड हो गई है क्योंकि वोटिंग काफी स्लो हो रही है काफी समय लग रहा है यह क्यो लोगों से पूछ लेती हूं आपका नाम क्या है बिटे आगे आई ए आगे आए है अ दिव्यांच करा आए जी फॉस्ट टाइम है जी कितने इंतोस्यास्टिक थे बहुत इंतोस्यास्टिक थे बहुत थे तो नहीं लग रहा है जी कैप अलब यह बने रहे हैं इसमिस्द के झालब यह टो